रंगों को तेवार होली नजदीक हो और पलाज के फुलोग की बात ना हो ऐसा संभव नहीं हिंदु धर में अनादिकाल से प्रतियक रित्व के नुसार पुट्सव मनाने की परमपरा चली आ रही है इसी तरह बसंत रित्व में बसंत पुट्सव को हम तभी होली के रूप मना जाते हैं बसंत रित्व में प्रक्रिदी का वात्रवन स्वाबन हो जाता है इस समय ना तो जादा गर्मी होती है और ना ही जादा ठंड पुराने समय में अलग-अलग रंगों को उड़ा कर बसंत पुट्सव मनाया जाता था तभी से होली पर खेलने की परमपराश शुरू ही है पुराने समय समय में होली कि लिए फूलों से रंग बना जाते थे उसे बनी रंग तोचा के लिए अलाब दायक होते थे रंग बनाने के लिए उप्यों की जाने वालों में सबसे विशेश महतव रखता है पलास का फुल जिसके सुन्दर लाल पुट्स पदेख लोग स इस्तिमाल के जाता है। लाल रंग के खुब्तुरत फूल से घर पर ही रंग गुलाल बना कर हूली खेनने के परंपरा हरही है। वर्तमान में लोग बजार से केमिकल युक गुलाल का इस्तिमाल करते हैं। आने वाली होली घर पर ही पलास के फूल से हरुबर गुलाल ये रंग बना सकते हैं यह गुलाल आपकी तुचा को अलग चमक देगी और साथ ही वाता वरंस उंगंजित उठेगा। लाव रंग के खुबत पलास के फूल को इकठा करने के बाद उसे सुखा लें और उसके बाद जब वह सुख जाए तो उसे उबाल लें। मातरा कभी ख्याल लखें कि दो जिटर पानी में केवल 200 ग्राम पलास के फूल इस्तमाल करें। पानी में पलास के फूल को उबालने के बाद आपको नजर आएगा कि पानी का रंग के सरीया हो जाएगा अब इसका इस्तमाल आप होली में रंग के रूप में कर सकते हैं। इसी पारंपरिक त्योफार को इस धंक से मनाने से इसका मतलब बैज्यानिक प्रभाव भी हमारे सरीर पर पढ़ता है। लिटर पानी में लगबग 200 ग्राम के प्लास पुल को डाल कर उसको बालते हैं। फिर उसको छोड़ी छोड़ देते हैं और वो रंग जो पानी का है वो सिंदूरी हो जाता है के सरीया कलर बन जाता है। और वो कलर आप पुली में उसका प्रयोक कर सकते हैं। उसके प्रयोक से ना केवल मतलब इसकीन को खत्रा नहीं रहता बलकि इसकीन की चमक भी वड़ती है। उसमें ग्लो आता है। और दूसरा उसके माध्यम से गुलाल भी मना जाता है। जो पुलों को तोड़ लेते हैं उसमें लाल और छोड़े काले कलर की बिंड़न्टी रहती है। उसको अलग कर देते हैं। लाल कलर के फूलों को लेकर फिर उसको धूप में सुखा देते हैं दोकर और उसके पश्चात उसको सुखने के बाद उसको बारीक पीस कर फिर उसको कपड़ चंकर उपयोग करने से वह गुलाल का के सरीय गुलाल और लाल कलर का गुलाल के रूप में वह उपयोग के जाता है हुआ गुलाल और रंग से जब होली खेलते हैं तो उसका अनंद अलग होता है तो मैं आपके माध्यम से सभी से अनुरोद भी करना चाहूंगा कि इस तरह से अपने पक्के कलरों को छोड़कर जो केमिकल कलर को छोड़कर हरवल गुलाल हरवल रंगों का प्रयोग करें तो होल भी बहुत अच्छी रहेगी